वी के सरवात में हम एक कम्यूनिटी को रेखते हैं जहाँ पर अल्मोस छे औरती और उनकी डेलिवरी होने वाला था यहाँ पर हम नोटिस करते हैं कि वो सभी औरतों को यहाँ पर एक साथ लड़की होती हैं जो कि एक अच्छी बात ने था यह सभी के लिए मतलब कि इस कम्यूनिटी के अंदर एक भविस्वानी किया गया था जिसका परिणाम यहाँ पर बहुती बुरा हो सकता था और वो भविस्वानी यह था कि अगर छे जुन की रात किसी भी छे औरत को एक साथ बच्छी हुए तो उनमें से अटलिस एक लड़का निकलना चाहिए और अगर इसा नहीं होता है तो इसका मतलब यह था कि यह छे लड़कियों में से कोई एक डेमोनिक स्पिरिट के बच्छी होनी वाली थी और यहाँ पर हम देखते कि ठीक ऐसा हुआ था जब छे जुन की रात यहाँ पर छे लोगों की प्रेगिनेंसी एक साथ हुई थी तो इस मुमेंट में पूरे के पूरे छे लोग लड़की थी जिसका एकी मतलब था कि पूरे अठरा साल के बाद यह छे लोगों में से कोई एक लड़की डेमोनिक स्पिरिट के बच्छी बनीगी लेकिन यह बात कितना सच था और कितना जोट वो तो हमें आगे चलके बढ़ चलेगा तो बिसिकली यह सब भवसवानी था जो की धिरे धिरे सच होता वो दिख राता और इसी बीच हम देखते कि उसा कम्मुनिटे का हैड वहाँ पर आ जाता है जिसका नाम था बिकन और वो यहाँ पर यह छे लड़कियों को मानने के लिए आया था वो जैसे अंदर की तरफ आता है तब हम एक इनसान को देखते है जिसका नाम था जैक वो बिकन को समझाता है कि साइद वो भवस्यवानी गलत भी हो सकती है और तुम इस तरीके से किसी भी छे लोगों की बली लेने सकते हैं मैं तुमें बिलकुल भी ऐसा करने दोगा नहीं और तब दूसरी बहल हम देखते कि यह सबी बाते सुनके वहाँ पर जो छे औरत थी उसमें से एक औरत अपने बच्चे और साथे साथ खुद को खतम कर लेती है वो ने चाते थी कि बिकन उसे मारे तो इसलिए बेचारी खुर से अपनी जान ले लेती है और इसे के साथ हम देखते कि यह मुवी का सिन यापर ही कट हो गया था अब इसके बाद मुवी का सिन सिफ्ट होता है डारेक 18 साल के बाद जहां पर हम वही छोटी पाच बच्चे को रिखते जो कि अब बड़े हो चुके थे और तब हमें परचलता है कि यह सभी के सभी अब कुछी मेनों में पूरे 18 साल के होने वाले थे मतलब कि आगे चलके कहानी में बहुत ही जल्ली ट्विस्ट आने वालता खेर इसके बाद हमें इन पाच लड़कियों का नाम परचलता है जो किता मैरी, एवी, रूत, हेना और सेरा बिसिकलि यह पाच लड़कियों में से कोई एक डेमोनिक स्पिरिट बनने वालता और यह बात इन पाच लड़कियों को वो खुद पता नहीं था खेर इसी बीच यहां पे हमें दो लड़के दिखाए जाते जो कि अलग कम्यूनिटी के थे और इनका नाम हमें पर चलता है फ्रैंक और टेबल अब इसके बाद यहां पे हम सारों को देखते हैं जो कि यह सभी की हैड थी यानि कि कह सकते कि सारा यहां पे सभी की लिडर थी वो सभी से कहते कि अब हमारा समय हो चुक है हमें वापस से हमारे कम्यूटी में जाने चाहिए मतलब कि इनका जो घर था वो काफी दूर था और यह लोग नहाने के लिए बस इतना दूर चलके आये थे कितनी मेनत की यह लोग बस नहाने के लिए खेर उसके बाद हम देखते कि अब सभी लोग सारे की बात मानते और वहां से अब निकलना चालू कर देते लेकिन इसी बीच हम देखते कि जब मैरी वहां से जाने वाली थी तब यह चानक से उसे एक बहुती अजिब सा विज़न आता है और वो वहाँ पर ही अन्दो स्पोर्ट ब्योस्त हो जाती है जिसके बाद हम देखते कि सभी लड़किया मदद के लिए चलाने लगती है और यहाँ पर हम फ्रैंक को देखते जो कि डेरेक मेरी को बचाने के लिए पानी के अंदर बिना सुचे समझे चला जाता है लेकिन जब तक मेरी की जान वो बचा पाता तब तक हम देखते कि मेरी के सासे चलने रुख जाती है जिसके बाद फ्रैंक का तोरंट उसे से प्यार देने लगता है और जैसे तेसे हम देखते कि उसने अलमोस मरते हुए मेरी को बचा लिया था मेरी फाइनली यहां पर हुस में आ जाती है और वो यहां पर फ्रैंक को धन्यवाद करती है उसकी जान बचाने के लिए जिसके बाद अब सभी लड़किया अपने घड़ की तरफ निकल जाते है लेकिन यहां पर हमें पर चलता है कि जो हैना थी उसे एक छोटा सा काम था जिसके वज़े से वो यह लोग के साथ जाती नहीं वो अपने काम को पूरा करने के लिए वो लोग से अलग चली जाती है जिसके बाद हम अगले सिन में हैना को यहां पर एक फार्म में आता हो दिखते हैं लेकिन जैसे वो फार्म के अंदर जाने वाली थी तब यह अचानक से हम देखते हैं कि वहां पर एक ब्लैक कोट पेनावा इंसान हैना की ओपर डेरिक अटाइक करेता है वो जैसे दिसे अपनी जान बचा के वहां पर एक नाइफ को उठा के भागती है और फिर उसके बाद वो वहां पर एक कोई के अंदर छुप जाती है अपनी जान बचाने के लिए कुछ मुमेंट तक हम देखते हैं कि भार से किसी की भी अवा जाती नहीं और यहां पर दुसरी तरफ हैनो को लगता है कि सायद उसकी जान बच चुकी है लकिन यह से बिल्कुल भी नहीं था हम वहां पर वही ब्लैक कोट वाले इंसान को दिखते हैं जो कि हैनो को देख लिता है और वो यहां पर बहुत ही बूरी तरीके से हैनो को जान चे मर देता है और इस मुमेंट में हमें कुछ भी बताय नहीं जाता है कि आखिर ये ब्लैक कोट वाले इंसान है कौन वो इंसान कोई भी हो सकता था क्योंकि यहाँ पर सभी को पता था कि वो पाच लड़कियों में से कोई एक डैमोनी के स्पिरिट है खेर इसके बाद अब मुवी का सेन सिफ्ट होता डेरेक मैरी के उपर और तबी हम नोटिस करते हैं कि जो जैक की फैमिली थी वो मैरी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे हैं वोने यहाँ पर मैरी एक एडिसनल बोज लगती थी उनके फैमिली में और कुछ नहीं और इसी वज़े से हम देखते हैं कि मैरी को काफी बुरा लगता है और वो तुरांत अपने कमरे में भात के चले जाती है जिसके वज़े से हम देखते हैं कि जैक भी डिनर से उड़ जाता है और वो तुरांत मैरी के पिछी जाता है वो मैरी को समझाता है कि मैं अपने फैमिली को समझाने सकता लेकिन तुम मेरी एक अच्छी बेटी हो तो तुम मेरी बात को समझ पाओगी मेरा एके सलाय तुम से कि तुम लोगों की बातों को दिल से मतलो लोगों का काम है बोलना और वो तुमें बार बार हट करेगे तो तुम उनकी बाते सुनो मत और इतना समझा कर वो उसे सांथ करे के वासे चले जाते अब इसके बाद मुवी का सिन डारेक आदी रात में सिफ्ट होता है जहां पर हम मैरी को सोता हुआ रिखते हैं लेकिन फिर एक बार यहां पर मैरी को विजन आना चालो हो जाता है वो अपनी विजन में हर जगा उपर से बलड गिरता हुआ दिखती है और इसके साथी साथ वो एक डैमोनिक एंटिटे को भी दिखती है जिसे दिखने के बाद हमें छोटा सा हिंट मिलता है कि साहरे से वो डैमोनिक बच्ची और कोई नहीं बलकि मैरी बनने वाली थी लेकिन जो भी साच था वो तो हमें फिलाल कमफर्म बताएने जाता खेर इसके बाद अगले सुबह हम देखते कि जब सभी लड़की अपने काम में लगे वे थे तब हम आपे वो कम्मिनिटे का हैड यानि की बिकन आता है जो कि सभी लड़की को बताता है कि तुम्हारी एक दोस्ट कहां परे बिसिकली वो यहां पे हैना का बात कर रहा था जिसकी मौत यहां पर हो चुकी है लेकिन उन में से किसी भी लड़की को पता नहीं था कि एक्चुली में हैना कहां परे वो बताते कि जब हम वापस आ रेते तो हैनो को एक काम यादा गया था और फिर उसके बाद क्या हुआ वो किसी को पता नहीं जिसमें हम देखते कि बैकेन वो सबी को वॉन करता है कि तुम पाचों की जान यहां पे खत्रे में हो सकती है वो यहाँ पर यह सभी को अलट कर रहा था क्योंकि यह लोग के अठरे साल पोरा होने आये थे और फिर उसके बाद कोई भी इंसान यह लोग की जान के पिछे बढ़ सकता था अब इसके बाद बैकेन के जाते हम देखते कि दुसरी तरफ वो सभी पाच लड़की प्लान करने लगते हैं वो कहते कि हम सभी रात में मिलके हैना को ढुणने के लिए जाएगे वो सभी को ऐसा लग रहा था कि सायर से हैना वो दो लड़की की पिछे गई होगी तो यहाँ पर वो सभी प्लान करते कि आज रात सभी मिलोगे अब इसके बाद मुवी के अगले सिन में हम देखते कि सभी पाच लड़की एक साथ आ चुके थे अपने घर से कुछ ना कुछ भाना मारके और वो यहाँ पर आते सभी के सभी हैना को डुड़ना चालो कर देते लेकिन इसी बीच वो सभी के ध्यान एक पार्टी के तरफ जाता है जो कि मौडरन लड़के लोग करेते यानि कि दुसरी कम्यूनिटी के लड़के वहाँ पर कुछ लड़किया भी थी तो यह सभी लड़किया मिलके डिसाइड करते कि हम क्यों न वो पार्टी को जॉइन कर ले जिसमें हम देखते कि रूत और सारा दोनों भी यह ओफर को मना करते हैं वो कहते कि हम यहाँ पर हैनो को ढूंड़ने के लिए तो हम सबसे पहले यहाँ पर हैनो को ढूंड़े गए और इतना केके रूत और सारा दोनों भी वहाँ से निकल जाते हैनो के तलास में जिसके बाद हम देखते कि एवी, रूत और मेरी तीनों भी उसे पार्ट को जोइन कर निकले चले जाते हैं और यहाँ पर इनके नसिब से हम देखते कि फ्रैंक और टेबल भी थे हैं जो कि यह सभी का विलकम करते हैं एक तरफ हम रूत और साहरे को देखते हैं जो कि यहाँ पर हैनो को डुणने में लगेते हैं और दूसरी तरफ यह तिन लोगों को देखते हैं लेकिन फिर एक बार हम देखते हैं कि यहाँ पर मैरी को कुछी समय में एक बहुती भियानक विजन आता हैं जिसके वज़े से वो काफी ड़ जाती है और वो तुरांत हम वाँ पे एवी को छोड़के सेरा और रूत के पास चली जाती है दुसरी तरफ हम यहाँ पे बैकिन को रिखते हैं जो कि सभी कम्मुनेटी लीडर से कुछ मेटिंग कर रहा था और यह मेटिंग और किसी के बारी नहीं बलकि वही पास चलड़कियों के बारी में था जिसमें हैना तो गैप थी मतलब कि वही बाखे के चाल लोगों के बारे में इस मेटिंग के द्वारा हमें पता चलता है कि जो बैकिन था वो यहाँ पर एक बहुती बरा प्लान बना रहा था और इस प्लान में सब भी कम्मुनिटी के दुसरी लिडर भी सामिलते हैं जो भी डैमोनी के स्पिरिट बनेगा वो यहाँ पर एक कम्मुनिटी को टार्गेट नहीं करेगा बैसेकली वो इनकी पूरी नसल यानि की पूरे टाउन को खतम करेगा तो यह काफी बरी बात की और काफी सिरियस बाते हैं तो इस वज़े से यह लोग मेटिंग में कुछ प्लान बना रहे थे खिर इसके बाद हम एवी को देखते हैं जो कि उसी पार्टी में थी जिसके बाद हम देखते हैं कि अब वो एवी को भी छोड़ता नहीं और यहाँ पर उसकी भी मौत हो चुकी थी मतलब कि अब बस बचे वे थे तिन लोग जो कि थे रूत, साहरा और मेरी यह तिनों मेंसे कोई एक डेमो और ने की विल स्पिरिट की बच्छी बनीगी और वो कौन आपको लग रहा है वो कमेंट बॉक्स में अभी लिख के बता दो खेर इसके बाद अब अगले सुबह हम देखते हैं कि बैक इन ने एक बोती बरा मिटिंग बुलाया था जिसमें यहाँ पर मैरी, रूत और साहरा तिनों भी सामिलते हैं और यह मेटिंग और किसी के लिए नहीं बल्कि जो दो लड़की यहाँ पर गैब हुए थे उन्हें ढूनने के लिए रखा गया था उनकी लास अभी तक किसी को भी मिली नहीं थी तो यहाँ पर कुछ भी कंफर्म नहीं हो था कि वो लोग मर गे या फिर वो डेमोनिक इस्परेट वो दोनों में से कोई है के खेर कुछ दिर मेटिंग चलता है और फिर उसके बाद वो मेटिंग को वहाँ पर खतम कर दिया जाता है मेटिंग के खतम होते ही हम देखते ही कि जैसे मेरी वहाँ से भार निकलती है तो उसे वहाँ पर टेबल दिखाए रिता है जो कि कलरात उसके साथ पार्टी में था वो यहाँ पर मेरी को बताता है कि फ्रैंक कभी कुछ अतपता नहीं है वो भी कल रात पार्टी के बाद गैब हो चुका है लेकिन जिसे टेबल यहाँ पर कुछ बताने के लिए जा रहता तब ही वाँ पर जैक आ जाता है जो कि यहाँ पर मैरी को इसके साथ चलने के लिए केता है जिसके बाद हम दिखते ही कि टैबल जैसे देसे जैक से बच्चते हुए मैरी के पॉकिट में एक लिखे वे नोट्स को डाल देता है और वो यहाँ पर जाते समय बाते गुमा कर मैरी को एक हिंट दे देता है कि तुम्हारे पॉकिट में कुछ औरे और इसके बाद हम देखते हैं कि मूवी का सिन डेरेक रात में सिफ्टूता है जहाँ पर मैरी जैक से वही डेमोनिक स्पिरिट के बारे में बात करी थी जो कि आज मिटिंग में बताया थे बैक इन ने वो पूरा सच जानने के कुछिस करी थी और यहाँ पर जैक से पुछती है कि आखिर बैक इन किसके बारे में बाते कर रहा था जिसके रिप्लाइ में हम देखती कि जैक अपने सबी बच्चों को सोने के लिखेता है और फिर उसके बाद अब जाकर यहाँ पर जैक पूरी वो डेमोनिक का कहानी सुनाता है और उसके साथ इसाथ वो बहुस्वानी बताता है जो कि कुछ साल पे ले हुआ था लेकिन यहाँ पर मेरी की मा की मौत आखिर कैसे हुई वो जैक ने किसे को बताया ने था खेर यह सबी बाते बताने के बाद जैक कहता है कि यह सबी बात बपवा से तुम यह सबी बाते में ध्यान मत दो और इतना के कि वो इस टॉपिक को बंद करेता है अब इसके बाद मुवी के अगले सुबह हम देखती कि मैरी को यहाँ पर टेबल की बाते याद आती है वो तुरंत वहाँ पर अपने पॉकेट को चिक करती है जिसमें उसे एक नोट मिलता है और इसमें लिखा हुआ था है कि आज बारा बज़े लेक के पास मिलो बिसिकली यहाँ पर मैरी को लपता है कि वो साथ कुछ फ्रेंक की बाते बताने की कुश्स कर रहता लेकिन जैक को देखने के बाद वो उसे बात को कंपलेट ने कर बाया तो इसी वज़े से हम देखते कि अब मैरी यहाँ पर टेबल से मिलने के लिए त्यार हो जाती है और फिर उसके बाद वो अपने घर से उसी तलाव के बास जाने के लिए निकल जाती है लेकिन वाँ पर जाते समय हम देखते कि जो रूत के डैड थे वो काफी अजीब तरीके से उसे देख रही थे और यह चीज मेरी को काफी अजीब लगता है खैर यह सभी चीज़ को इग्नोर करने के बाद वो फाइनली यहाँ पर तलाओ के पस आ जाती है और यहाँ पर उसे टेबल दिखा दिता है जो कि उसे बात बताने के लिए नहीं बलकि बस उससे मिलने के लिए भारा मारा था और इस मुमेंट में हम देखते कि टेबल अपनी दिल की बात फाइनली यहाँ पर मैरी को बता दिता है जिसमें हम देखते कि मैरी भी कहीं न कहीं टेबल को पसंद करती थी वो कुछ भी डिप्लाइ करती नहीं उसे बिना कुछ कहें वासे निकल जाती है मतलब कि यहाँ पर यह दोनों का अलगी चरह था एक तरफ यहाँ पर इनकी पूरी टाउन खत्री में थी और दुसरी तरफ टेबल को तो अपनी पड़ी थी खर इसके बाद हम देखते कि अब जैसे मैरी अपने घर की तरफ जा रही थी तब यहाँ पर उसे फाइनली हैना और एवी की लास दिखा रही थी है और यह देखने के बाद मैरी तुरंट अपनी जान बचा के रूत की तरफ जाती है और जैसे वो यहाँ पर रूत को बताती है कि मैंने जंगल की तरफ हैना और एवी की लास दिखी तो दुसरी तरफ हम देखते कि उसके डैड भी यह बात सुन लेते और इस मुमेंट में एक बोती अजिब सा चीज होता है जैसे ही यहाँ पर मैरी वो लास ओली बात रूत को बताती है वैसे ही दुसरी तरफ जो रूत के डैड थे वो अचानक से अपनी जान ले लेते और इस मुमेंट से हमें क्या हिंट मेरा था इसके बारे में इनफेक्ट मुझे भी बता चलता रही यहाँ पर मैरी के साथ कोई डैमोनी कसा आया था जिससे देखने के बाद उसके डैड ने खुद की जान ली या फिर बात कुछ औरी थी यह सभी के बारे में कुछ भी कंफर्म हमें बताएने जाता अब इसके बाद मुवी के अगले सिन में हम देखते कि जब रूत रात में सो रही थी तो तब ही वाँ पर हम उसकी मा को आता हुआ देखते जो कि उसे अच्छानक से मानने लगती है लेकिन जिसे तिसे हम देखती कि रूत यहाँ पर बचने में काम्याब हुजाती है जिसके बाद अब रूत समझ चुकी थी कि वो अपने घर में भी सेफ नी है जिसके बाद हम देखती कि जो रूत थी वो काफी ड़ जाती है तो वो मैरी को कल रात वाली पूरी बात बता दीती है और केती कि मेरी माँ अब मेरी जान लेने के पिछे बढ़िये जिसकी रेपलाई में हम देखती कि मैरी उसे संबालने के कुछास करती है और इसी पिछ हम देखती कि तभी अच्छानक से जो रूट की मा थी वो चर्च के टॉप में आ जाती है और ठीक उसके उपर से वो अपने बेटी के सामने खुद की जान ले लीती है बिसिकली यहाँ पर और कुछ नहीं बल्कि एक रिगरेट वाला सिंता मतलब कि जो भी यहाँ पर रूत की माने रूत के साथ किया था उसके लिए उसको पच्चतावा हुआ था और इसे वज़स हम देखते हैं कि वो अपने फाइनली जान लेके वो रिगरेट को यहाँ पर खतम कर देती है यह सभी के बाद हम देखते हैं कि जो बैकिंग था वो यहाँ पर पूरी तरीके से इसे बारे में तो जैक तुम्हें अच्छे से बताएगा यह सुनने के बाद अब मैरी जैक क्यों पर बिल्कुल भी ट्रस ने करी थी उसने बच्पन से बस जैक के मुझसे बस इतने सुना था कि उसकी मा की मौत हो चुकी है जैक ने बच्पन से उसे बस यही बताया था कि उसकी मा की मौत हो चुकी है लेकिन आखिर उसकी मा की मौत कैसे हुई वो कभी बताया ने था और वो यहाँ पर आने के बाद जैक से सवाल में सवाल करने लगती है वो कहती कि आपने हमसम उससे जुट क्यों का मेरी मा की मौत नहीं हुई थी लेकिन फिर भी आपने मेरी मा को मार दिया और इस मुमेंट में हम देखती कि जैक उसे कुछ भी बताता नहीं वो बस सुनते जा रहता उसकी बाते लेकिन वह दुसरी तरफ हम देखती कि जो उसकी वाइफ थी वो यहाँ पर गुस्से में पूरा सच बता दिती है और अब जाकि हम देखती कि जो मुवी का खानी था वो धिरे धिरे भार निकल के आ रहता यहाँ पर हमें पर चलता है कि वो छे तारीक के रात छे लड़कियों का जो जनम हुआ था वो बस एक मामूली बात नहीं था मतलब कि वो सभी के सभी एक सोचा समझा करस रिच्वल था और इस रिच्वल को यहाँ पर किसी ने नहीं बलकि मैरी के मानी किया था और जब यह बात सभी को बदा चली तो यहाँ पर सभी ने मैरी की माँ को अपने कम्मूनिटेस से मार के निकाल दिया और इस मुमेंट में अब जाके मैरी भी समझ पा रही थी कि आखिर उसे विजन क्यों दिख रही थे वो एक मामूली लड़की ने थी बलकि उसकी मा एक बहुती बरे तांतरिक थी खेरिसी बिच हम देखती कि जो यहाँ पर जैक की वाइफ थी वो उसकी मा का एड्रस भी उसे बता दिती है वो उसे गुसे में केती कि तुम भी यहाँ से चल जाओ तुमारी मा के पास जिसके बाद हम देखती कि जैसे वाँ से मैरी जाने वाली थी तब ही वाँ पर टेबल अपने डैड के साथ आ जाता है और यहाँ पर हमें पर चलता है कि जो टेबल के डैड थे वो एक पुलिस ओफिसर थे और जितने भी मौत यहां पे हो रही है वो सभी का investigation करने के लिए table के dad यहां पर आयते लेकिन वही दुसरी तरफ हम देखते कि अच्छानक से हमाँ पे backing आ जाता है जो कि table के dad को warn करता है और कहता है कि मेरे permission के बेना तुम यहां पे investigation नहीं कर सकते हैं और यह चीज अक्सर यहां पे गाउं में होता है जहां पे ग्राम पंचायत सरपंच यह सब होते हैं तो वो किसी भी भारवाले को investigation करने देते नहीं भले वो पुलिस हो या फिर कोई भी इंसान वो यहां पर आखरी में टेबल के डैड को वारन करता है और कहता है कि तुम अगर investigation करना चाहते हो तो सबसे पहले तुमें कोट से एक वारन्ट लेना परेगा जिसमें हम देखते कि टेबल के डैड चाहा के भी कुछ नहीं कर पाते जो भी यहां पे back in के रहा था रूत को रिखते हैं जो कि चला चला के कहती है कि यह सभी की पीछे back in है वो यहां पर टेबल के डैड को investigation करने के लिए कहती है लेकिन पूरे community के member उसे रुक लेते हैं और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि जैसे वो police officer वा से जाते हैं तो उसके बाद जो backing था वो यहां पर रूत को एक बूती बरा punishment देते हैं वो केता है कि तुम हमारे community के head के खिलाफ गई हो यानि कि मेरे खिलाफ तो तुमारी सजा यह है कि तुम इस community के member अब नहीं हो मतलब कि तुम अब हमसे के लिए से गाउं से निकल जाती हो ठीक Mary की मा की तरह और इस moment में हम देखते हैं कि कोई भी इनसान यहां पर रूत की मदद कता नहीं जिसके बाद रूत हमाँ पर रूते हुए भार निकल जाती है और अब बस बचे हुए थे दो लोग यानि की Mary और साहिरा यह दोनों भी अब बैक इन की नजन में आ चुके थे अब इसके बाद मूवी के अगले सिन में हम देखते हैं कि जो Mary थी वो यहां पर टॉबल के पास आती है उससे मदद मांगने के लिए क्योंकि एक वो ही था जो कि उसकी मदद कर सकता था इस समय और फिर उसके बाद हम देखते कि वो दोनों भी अब रूत को ढूणने के लिए जंगल की तरफ निकल जाते हैं जिसके बाद हम देखते कि फाइनली कुछ समय ढूणने के बाद उन्हें रूत दिखा दिती हैं और वो तीनों भी अब यहां पर Mary के मॉम के पास जाते हैं क्योंकि उन्हें अब पक्का पता चल गया था कि जो बैकी ने वो जरूर कुछ तो छुपा रहा था इसलिए हम देखते कि अब वो तीनों भी यहां पर Mary के मॉम के घर के तरफ निकल जाते और फिर उसके बाद मूवी के अगले सिन में हम देखते कि फाइनली यहां पर Mary पूरे 18 साल के बाद अपने मा से मिलती है जिसे जैक ने कहा था कि उसके मा बच्पन में मर चुकी है यहां पर दुसरी तरफ हम उसके मा को देखते जो कि उसे देखने के बाद तुरंत पेचान जाती है और वो देखने में में भी काफी अच्छी हेल्ट में लग रही थी लगने रहाता कि वो किसी तरी के कुछ तांत्रिक है खेर तभी हम देखते कि जो यहां पर Mary थी वो अपनी मॉम को पूरा सच बता दीती है कि गाउं में पिछले कुछ हफतों से कितनी मौते हो रही है और इस मॉमेंट में हम देखते कि फिर एक बार कहाने में टूस्ट आता है यहां पर जो Mary की मौम थी वो उसे बताती है कि मैं किसी तरी के का कुछ भी समन की नहीं थी वो बस एक जोटा एलिगेसन था जो कि किसी और ने नहीं बलकि बेकिन नहीं लगाया था जब मुझे उसका पूरा सच पर चल गया कि वो पाच लड़कियों को मानने के पिछे लगा है तो मैंने उसके सच बताने की कुस्तिस की थी लेकिन उसके पहले ही उसने मुझे गाउं से निकाल दिया और वो यहां पे मैरी को ये भी वर्निंग देती है कि अगर तुम्हें यहां पर बेकिन के खिलाफ के एना है तो सबसे पहले सबुत को जाम करो लेकिन एक बात यहां पे नुटिस करने वाली थी कि जो भी मैरी, रूथ और सारे थे वो सबी के सबी 18 साल के हो जाएगे परसू की दिन मतलब कि इनके पास बहुती कम समय बचा है यहां पे बेकिन को अस्पोस करने के लिए और वो टाउन को बचाने के लिए भी खेर इसी बिच हम देखते कि जो मैरी की मॉम थी वो तुरंत यहां पे रूथ और उसकी बेटी को वहां से भगा दिती है और उसके ऐसे करते ही दुसरी पल हम देखते कि वहां पर बेकिन आ जाता है यहां पर आने के बाद बेकिन हर जगा मैरी और रूथ को ढूणता है लेकिन उसके मॉम के घर में कोई भी दिखा दिता नहीं अब इसके बाद दुसरी तरफ हम मैरी और रूथ को ढखते है जो कि यहां पर टेबल की मदद से तुरंत महां से भाग जाते है मॉवी के अगले सुबह हम देखते कि वो दोनों भी यहां पर टेबल के घर में चुपे वेते हैं लेकिन जैसे वहां पर टेबल के डैड आते तो वो दोनों वहां से पिछे वाले रस्टे से भाग जाते और भागते भागते हम दिखते कि मैरी यहाँ पे रूत को अपने साथ जैक के पस लाती है लेकिन उसकी वाइफ यहाँ पे रूत को देखकर काफी गुसा करती है वो केती कि बैक्किन ने साफ मना किया है कि रूत की मदद तो कोई करेगा नहीं और तुमारी हिम्मत के सवी मेरे घर में रूत को लाने के लिए लेकिन यहांपे जो जैक था वो बेचारा अभी भी मेरे की मदद कता है वो अपनी वाइफ को सांथ करता है और उसे कहता है कि बस एक रात के बाते हम अगले सुबा यहाँ पर रूत को किसी और जगा छोड़की आएगे हैं और जैसे तेसे वो अपनी वाइफ को मना लेता है अब इसके बाद मोवी का से नडारेक रात में सिफ्ट होता है जहाँ पर हम जैक की वाइफ को देखते फिर एक बार यहाँ पर वो कलिस करती है वो कहते हैं कि अगर यह दोनों इससे घर में है तो मैं अपने बच्चे के साथ यहाँ से दूर चली जाओगी और वो ठीक यहाँ पर इसे करती है लेकिन जैक को से बिलकुल भी रोकने की कुसिस करता नहीं वो अच्छे से जानता था कि यहाँ पर रूत की जान इंपोर्टन्ट है तो इसी वज़े से हम देखते हैं कि वो अपनी वाइफ को रोकने की भी कुसिस करता नहीं खेरी से बिच हमें एक और चीज पता चलता है कि आज रात बारा बज़े यहां पर मैरी रूथ दोनों भी अटरा साल के हो जाएगे हैं जो कि बिलकुल भी अच्छी बात ने थी जैक के लिए अब इसके बादे दुसरी तरह हम यहां पर रूथ को देखते हैं जो कि बैकेन के घर के बास भगती हैं और उसके पीछे हम मैरी को देखते हैं जो कि उस रुकने के कुस्सिस करती हैं मैरी उसे बहुत ही समझाने के कुशिस करती है कि तुम अप हालतु में यहाँ पर अपनी चान एडिक से मडारी हो जिसके रिपलाई में रूत बताती है कि मुझे अपनी मौम का बदला लेना है मैं किसी भी हालत में उसके खिलाफ हो सबुत को ढूंड के रहोगी और इसे वज़े से हम देखते कि वो यहाँ पर मैरी की बाते सुनती नहीं और वो इसके फार्म में चले जाती है कुछ ऐसे बुद को ढूंडने के लिए लेकिन वही दुसरी तरफ हम देखते कि बैक इन को किसी की आने की आहट मिल जाती है वो तुरांत अपने घर से बार निकलते चेक करने के लिए जिसमें हम देखते कि मैरी अपने आखों से रिख लीती है वो तुरांत रूत को लेके अपने साथ घास में चुप जाती है एक तरफ हम यहाँ पर बैक इन को रिखते जो कि वो लोग के आसपास था और दुसरी तरफ यह दोनों भी चुपके से चुपे वेते लेकिन तब ही अच्छानक से हम देखते कि मैरी के सामने फ्रैंक की लास दिखा देती है और उसे देखने के बाद वो जोड से डड़के मारी चिला देती है जिसके वज़े से हम देखते कि बैकिन को पाता चल जाता है कि जरूर यहां पर कोई तो है वो तुरांत यह लोग की तरफ बढ़ने लगता है जिसके वज़े से हम देखते कि अब मैरी और रूत दोनों भी अपनी जान बच्चा के अलग-अलग भागने लगते और इसी बीच हम देखते कि रूत बचने के लिए अपने डैड के बस भागते चली जाती है जिसके बाद हम देखते कि उसके डैड भी काफी खुस हो जाते उसे देखके उन्होंने अपने बेटे को लगबग दो दिन के बाद रिखा था वो तुरंद अंदर आने कलो से केते लेकिन जैसे यहां पे रूत अंदर जाने वाली थी तब भी वही ब्लैक कोट वाला इंसान यहां पर वापस आ गया था जिसके बाद अब वो यहां पे रूत के पिछे पढ़ गया था जो कि अपनी जान बचानी के बहुत ही कुशिस करी थी वो जैसे देसे बच कर उपर वाली कमरे में आ जाती है और खुद को एक लोकर में बंद कर दीती है और उसके बंद करते ही हम देखते हैं कि वहां पे दुसरी पल वही ब्लैक कोट वाले इंसान आ चुका था वो हर जगा रूथ को ढूड़ना चालो कर देता है लेकिन उसे कहीं भी रूथ दिखा देती नहीं जिसके बाद वो यहां पे निच्छी की तरफ चला जाता है दुसरी तरफ हम रूथ को देखते हैं जो कि वहां से हिलती नहीं वो उसी जगा चुपचा बेठी रहती है लगबग आदे घंटे तक और फिर उसके बाद जब आदे घंटा हो जाता है तो वो चुपके से वहां से भार निकलती है लेकिन भार निकलती हम देखते कि उसने बहुती बरी गल्ती किया था वो किलर मतलब कि वो ब्लैक कोट वाला इंसान कहीं पर गया नहीं था बलकि वहां पर ही छुपा वा था और ये चीज़ यहां पर रूत नोटिस करते नहीं जिसके बाद हम देखते कि वो ब्लैक कोट वाला इंसान यहां पर रूत को भी बहुती बुरी तरीके से जान से मर दिता है अब हम देखते कि बचे वे तो बस दो लोग जो किते सारा और मैरी खेर इसके बाद मोवी का सेन सिर्फ रूता है बैक इन की तरफ जो कि यहाँ पर हर जगा मैरी और रूत को ढूंड रहा था और इसी बीच वहाँ पर उससे जैक की वाइफ दिखा दिती है जो कि यहाँ पर बैक इन को पूरा सच बता दिती है कि मैरी मेरे घर में आई थी वो भी रूत को लिके हैं और वो दोनों भी फिलाल मेरे घर में होगे लेकिन साइद अब वो लोग सारे के पास जाएगे क्योंकि बहुत ही जल्दी बार बज़ने वाला हैं यह सुनते ही हम जाएगे की वो ब्लैक कोट वाले इनसान अब यहाँ पर जैक की वाइफ को भी मार देता है और इस मॉमेंट में फिर एक बार हमें कमफर्म पर चल जाता है कि जो भी इनसान सबी को मार रहे वो साथ यहाँ पर बैकी नहीं है बलकी कोई औरी था खेर दुसरी तरफ हम मैरी की कंडिशन थी वो बिल्कूल भी ठीक नहीं थी जैक तूरंट उसे यहांपर सारे के पास लिखे जाता है और उसके वाइफ का प्रेटिक्षन बिल्कूल यहांपर सही था उसके वाइफ ने भी यह कहा था कि मेरा हस्बेंड यानि की जैक वो दोनों को साधे सारे के घर भी लिक जाएगा और वो ठीक यहाँ पे मैरी को सारे का पास लिकिया आया था क्योंकि सारे के फैमिली के अलावा कोई भी इंसान के ओपर वो विश्वास नहीं कर था तो इसलिए वो अपने साथ मैरी को यहाँ पे सारे के पास लाता है और उन्हें कहता है कि आप लोग मैरी क समभालो, मैं तुरंट डॉक्टर को बुला के लाता हूँ, जिसमें हम देखते कि सारा और मेरी और जो यहां पे सारा की माती, वो यहां पर जैक के साथ चल जाती हे डॉक्टर को बुलाने के लिए, और इसी चिछ का हम देखते कि फायदा दुसरी तरफ बैकिन उठा लेता है उसने बिसिकली यहाँ पर सभी का ब्रेंवास किया था कि जो भी सारा और मैरी है वो रात को बारा बजी के बाद एक डैमोनिक स्पिरिट बनने वाले तो हमें किसी भी यहालत में वो दोनों को पूरी तरीके से प्योड करना होगा लेकिन वो सभी की आने से पहले हम देखते कि जो यहाँ पर सारा थी वो मैरी की कंडिसन देखके और भी डढ़ जाती है मैरी की जो कंडिसन थी वो और भी खराबोरी थी वो कुछ बोलने पारी थी और यह सब देखने के बाद अब सारा फैसला करती है कि वो किसे की मदद लिखे आएगी लेकिन हम देखते हैं कि जैसे ही यहाँ पर सारा घर के भार आती है तब वहाँ पर वो ब्लैक कोट वाले इंसान आ जाता है जो कि अब यहाँ पर सारा को भी बहुती बुरी तरीके समार देता है और इस मुमेंट में हम देखते हैं कि वो डेमोनिक स्पिरेट और कोई नही बलकि यहाँ पर मैरी बनने वाली थी फिर इसके बाद हम दुसरी तरफ बैकेन को देखते हैं जो कि सारा एकै घर के पास आ जाता है और सबी से वो कहता है कि मैं अंदर जाके रिच्वड परफॉर्म करता हूँ बारा बज़े से बिले और फिर उसके बाद हम देखते कि वो यहाँ पर मैरी के पास आता है जहाँ पर हम देखते कि वो कुछ रिच्वल नहीं बल्कि उसे जान से माने की कुछिस करता है और इस मुमेंट में हम देखते कि फाइनली यहाँ पर मैरी की जान भी खत्री मा चुकी थी वो जैसे यहाँ पे मैरी को जान से माने वाला था तब ही मेन मुमेंट में हम देखते कि कहाने में टूस्ट आ जाता है और हम यहाँ पे टेबल और उसके डैड को देखते जिसे और कोई इनेबल की जैक बुला के लाया था और वो से समय में हम देखते कि यहाँ पर मैरी की जान बचा लेता है जिसके बाद हम देखते कि अब वो सभी तुरंट यहाँ पर मैरी को हस्पिटल लिखे आते हैं और वही दुसरी तरफ हम देखते कि अब बारा बजने में बस 25 मिनिट बचा हुआ था यहाँ पे मैरी जैसे हुस में आती है तो तब ही वहाँ पर टेबल के डैड आते हैं और उससे कुछ पुछताच कने लगते हैं लेकिन मैरी उन्हें वान करती है और उनसे कहती है कि यह बस 25 मिनिट बचा हुआ है मुझे जल्द से जल्द मार दो यह सबी बाते सुनने के बाद जो टेबल के डैड थे उन्हें लगता है कि साथ यहाँ पर मैरी को एक बूती बरस अदमे लगा है तो वो इसके बातों को जारे सीरे से लेते नहीं और वहाँ से चले जाते हैं जिसके बात हम देखते हैं कि अब मैरी की मौम उसे मिलने के लिए आती है और इसी के साथ हम देखते हैं कि अब जाके पूरा कहानी का सच हमें पर चलता है कि एक्चलि यहाँ पर क्या हो रहा है मैरी की मौम उसे बताती है कि जो भी यहाँ पर बैकी ने बताया था वो सबी इलजाम और एलिगेसन पूरे सच थे मतलब कि वो चाहती थी कि वो डेमोने के स्पेरेट मेरी बेटी को चोईस करे और इसी वज़े से उसने 6 जुन वाला जो रिचुवल था वो भी उसने किया था और यहाँ पर हमें एक और सौकिंग बात पर चलता है कि जितने भी मौतें यहाँ पर हुई थी वो सबी की जान लेने वाला और कोई नेबल की मेरी की मौम थी जिसके वज़े से उसने बागे की चार लड़कियों को बहुती बुरी तरीके से मार दिया और अब हम देखते कि बस पाच मिनिटी बागे था और मेरी यहाँ पर चाह के भी कुछ ने कर सकती यह सबी बताने के बाद अब मेरी की मौम वासी चल जाती है तब यसी बिच हम देखते कि मौम पर टेबल आता है जो कि यहाँ पर मेरी को सांथ कर निकले आया था और दुसरी तरफ यहाँ पर मैरी को भी ऐसे लग रहा था कि सायद इनके सच्छे प्यार के सामने वो डैमोनिक इस्पिरेटर हाट जाएगा और इसी वज़ेस हम देखते कि मैरी आखरी बार टेबल को गले लगाती है और ठीक उसके बाद हम देखते कि 12 बच जाता है जिसके बाद हम देखते कि अब डैमोनिक इस्पिरेटर पूरी तरीके से यहाँ पर मैरी के उपर हावी हो चुका था और वो सबसे पहले यहाँ पर उसके सच्छे प्यार को जान से मार देता है मतलब की टेबल को जिसके बाद हम देखते कि अब उस टाउन का पूरा लाइट चला गया था और फिर एक बार यहाँ पर काफे सालों के बाद वो डैमोनिक स्पिरेटर वापस जाग चुका था और इस मुमेंट में हमें पर चलता है कि बैक इन साइद गलत नहीं था वो बस अपने टाउन को बचाना चाहता था लेकिन जैक उसकी बाद आकरी तक माना नहीं और उसकी एक गलती के वज़े से यहाँ पर पूरा टाउन खत्र में आ गया था जिसके बाद हम देखते कि अब जो मैरी थी वो पूरी तरिके से एक डैमोनिक स्पिरेटब बन जाती है और वो सबसे बेले यहाँ पर बैक इन के बास आती है और फिर उसके बाद हम देखते कि आखरी में बैक इन की बोटी बुरी तरीके से मोथ हो जाती है और इसी के साथ ये टाउन और ये मूवी दोनों का किस्सा या पर ही खतम हो जाता है खेर बात करें इस मूवी के स्टोरी लाइन की तो वो बोती हथ का काफी अच्छा था इस मूवी का जो आखरी में प्लॉट चेंज वा और जो कहाने में टुइस्ट आया वो सच में पूरी तरीके से मूवी का स्टोरी चेंज कर दिया था खेर जो भी है इस मूवी के आखरी में हमें इतना तो परच चल गया था कि कभी भी किसे को जल्दी जज नहीं करते मैंने भी स्टार्टिंग से बैक इन के उपर ही डाउट किया था लेकिन आखरी में जाके पूरा स्टोरी चेंच हो गया और इसे के साथ ये मूवी भी यहां पे खतम होती है तो अगर आपको ये मूवी अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में अपना पी ओ भी लिखना भूलना मत मिलते हैं डेरेक नेक्स वीडियो में